लेकर इस समय हर राजसरकार टेंशन में हैं इसी को लेकर सभी राजसरकारें अपने अपनी तैयारियों में जुटग गई हैं। यूपी सरकार ने भी ती-3 लहर से निपटने के लिए पुथा तैयारी कर ली है। CM योगी ने टीम 9 की बैठक में अफसरों को तिसरी लहर से निपटने का पूरा एक्शन प्लान समझा दिया है। ये रिपोर्ट देखें। कुरोना के खिलाफ एक्शन में सरकार थर्ड वेब से निपटने का योगी प्लान टेस्टिंग, कॉन्टेक्ट और ट्रेसिंग पर जोड़। नेगेटिव रिपोर्ट लाओ, यूपी में एंट्री पाओ। दूसरी लहर से देश दुनिया के कुराम मचाने वाले कुरोना को लेकर यूपी सरकार पहले से ही सतर्ग थी अब यूपी में तीसरी लहर की आशंका को लेकर यूपी सरकार ने कमर कसली है प्रदेश में तीसरी लहर से पहले ही सीम योगी एक्शन मोड में है तीसरी लहर से निपटने के लिए योगी सरकार ने एक्शन प्लान तयार कर लिया है कुरोना संक्रमण की दूसरी लहर के बीतने के बाद अग तीसरी लहर की आशंग का बनी हुई है तीसरी लहर से पहले ही योगी सरकार एक्शन मूड में है कुरोना की दूसरी लहर ने महराष्ट के बाद यूपी में जम कर कोरा मचाया था पर CM योगी ने जैसे ही मेनेजमेंट की कमान खुद समहली UP में करोना दम तोड़ता चला गया CM योगी आधितनाथ और उनकी टीम नाइन ने UP में करोना पर बेहतरीन तरीके से काम किया और सबसे ज़्यादा अबादी वाले प्रदेश में करोना काबू में आ गया अब एक बार फिर दुनिया के वैग्यानिक तीसरी लहर को लेकर चिंता में है WHO ने भी अगस्त महीने में तीसरी लहर के पीक पर आने का अलर्ट चारी किया है ऐसे में योगी सरकार भी हरकत में आ गई है और करोना की तीसरी संभावित लहर से निपटने के लिए जी जान से जुट गई है भारत सरकार के चीफ वैग्यानिक सलाकार की तीसरी लहर की चेतावनी के बाद यूपी सरकार पहले से ही अलर्ट हो गई है कहा जा रहा है कि तीसरी लहर में कोरोना की निशाने पर बच्चे रहेंगे इस जानकारी के बाद सीम योगी ने यूपी के 75 जिलो में मेटकल इंफराइस्ट्रक्चर को और मजबूत करने का काम तेट हो चला है कोविड अस्पताल, बेट, उकरण, वेंटिलेटर, जाच यंद, दवाईया, पैरा मेटकल स्टाफ सब में बढ़ोतरी की जा चुकी है हर जिलाची की साले में 10 बेट, हर मेटकल कॉलेज में कम से कम 25 बेट का पेडियोट्रिक आईसीओ बनाने का काम अंतिम चरण में है तो इसी भी सीम योगी ने यूपी में अब नया आदेश जारी कर दिया है, जिसमें कहा गया है कि उत्तर प्रदेश में एंट्री लेने के लिए अब कोविड की निगेटिव आर्टी पीसियार रिपोर्ट लाना ज़रूरी होगा रहिवार को योगी सरकार ने बड़ा फैसला लेते हुए ये निर्देश जारी किया है ऐसे में अब किसी भी दूसरे राज से जब यूपी में आना होगा तो कोरोना की निगेटिव रिपोर्ट को साथ लाना अनिवार रहेगा रहिवार को सियम योगी अधितनाद की आला अधिकारियों सक्ट टीम नाइन की अहम बैठक हुई थी उस बैठक में सियम योगी ने दूसरे राज्यों से आने वाले यात्रियों के लिए खास दिसानिर्देश जारी किये हैं जिसमें कहा गया है कि जिन राज्यों में पॉजटिविटी दर तीन फीजदी से जादा है वहां से आने वाले यात्रियों को कोविट की आटी PCR निगेटी रिपोर्ट लाना अनिवार होगा कोविट रिपोर्ट सिर्फ चार दिन पुरानी हो सकती है उन लोगों को छूट मिल सकती है जिन्हें वैक्सीन के दोनों टीके लग चुके हैं लेकिन फिर भी सडक, हवाई और रेल मारगों के अलावा निजी सादनों से आ रहे तमाम लोगों पर ये नियम लागू होंगे जो भी शक्स कोविट प्रफावित राज्यों से यूपी में एंट्री लेगा उसकी समय रहते कॉन्टेक्ट ट्रेसिंग करना ज़रूरी है प्रदेश में एंट्री पर एंटीजन टेस्ट और थर्मल स्कैनिंग भी होगी CM योगी अधितनात की तरफ से इसपस्ट निर्देश दिये गए हैं कि ट्रेस, टेस्ट और ट्रीट की नीदी पर अधिकारियों को काम करना होगा और कोरोना प्रोटोकॉल का राज में सक्ती से पालन होना चाहिए इंफ्रा रेट थर्मामीटर के जरिये भी व्यापक स्कैनिंग पर जोड़ देना होगा अभी के लिए CM की तरफ से ये दिसानिर्देश जारी कर दिये गए हैं आने वाले दिनों में एक SOP भी जारी कर दी जाएगी बतादे कि इस समय तमाम राज सरकारें ऐसे फैसले इसले ले रही हैं क्योंकि देश पर कोरोना की तीसी लहर का खत्रा मंड़ा रहा है नीती आयोग की तरफ से भी कह दिया गया है कि आने वाले 125 दिन काफी एहम होने जा रहे हैं ऐसे में अभी कोई भी राज सरकार धिल नहीं वरतना चाहती यही वज़े है कि कोरोना की तीसी संभावित लहर से पहले योगी सरकार फुल एक्शन मोड में है जिसे कोरोना की तीसी लहर को यूपी से दूर रखा जा सके इस्पेसल डैस के निउस इंडिया